दोस्तो NFX ट्रेवल में आपका फिर से एक बार स्वागत है सर्दियों का मौसम साल का ऐसा समय होता है जिसमें आप गूमने का भरपूर मजा ले सकते हैं बहुत से लोग तो गूमने के लिए ठंड के मौसम का इंदजार करते हैं जिससे वो बरप वाली जगहों पर घूम कर खूब आनंद उठा सके भारत के अधिकांस इलाकों में नवंबर के महीनों में सर्दियों की सुरुआत हो जाती है ऐसे मैं अगर आप सर्दियों के मौसम में घूमने का मन बना रहे हैं तो इस वीडियो को सुरु से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे सर्दियों में घूमने की कुछ बेश्ट जगहों के बारे में जहां जाकर आप ठंड के मौसम को अच्छी तरह से एंजोई कर सकेंगे तो आईए जानते हैं भारत में सर्दियों के मौसम में घूमने लायक 15 जगहों के बारे में दोस्तो अंडमान दूइप समू सर्दियों के मौसम में भारत में घूमने की सबसे बहतर जगहों में से एक है आपको बता दे कि ठंड के मौसम में यह जगह किसी स्वर्ग से कम नहीं है यहां आकर परेटक सांती और सुकून का अनुभव करते हैं अंडमान निकोबार एक द्वीप समू है जो 572 चोटे और बड़े द्वीपों से मिलकर बना है जिसमें सिर्फ कुछी द्वीपों पर लोग रहते हैं बता दे कि अंडमान निकोबार द्वीप को गार्डन ओफ इडन भी कहा जाता है यहां आपको जगा जगा घने पेड, जीव जन्तु और समुद्री जीवन की विविदता देखने को मिलेगा खास तोर पर समुद्री जीवन और वाटर स्पोर्ट्स में रूची रखने वाले लोगों को यह द्वीप बेहत पसंद आता है अंडमान निकोबार भारत में एक ऐसी जगा है जहां पूरी फैमली के साथ जाकर वहां का लुप्त उठा सकते हैं सबसे सुन्दर समुद्र तटों और द्वीपों का घर होने के साथ यह जगा पानी के नीचे की दुनिया का पता लगाने के लिए सबसे अच्छे परेटक अस्थानों में से एक है हैव लोग द्वीप अंडमान का एक प्रमुक आकर्शन है और प्रकृती प्रेमियों, हनीमून मनाने वालों और भारी संख्या में परेटकों को अपनी तरफ आकर्शित करता है अगर आप ठंड के मौसम में अंडमान द्वीप समुह की यातरा कर रहे हैं तो सेलिूलर जेल नेशनल मेमोरियल, लिटिल अंडमान लाइट आओस, बारा टंग द्वीप को भी अपनी यातरा में जरूर सामिल करें अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सर्दियों का मौसम अक्टूबर में सुरू होता है और मार्श तक रहता है तो जो भी परेटक प्रक्रदी प्रेमी हनिमून मनाने वाले जो भी न्यू कपल्स है वाटर स्पोर्ट्स में रूची रखने वाले लोग ऐसे लोग जाकर वहाँ अपने सर्दियों के वेकेशन को एंजोई कर सकते हैं कुलू और मनाली हिमाचल प्रदेश राज्जी के दो हिल स्टेशन है जो हिमाचल की बर्व से ढकी परवत मालाओं में बसे है यह परेटन अस्थल भारत में सर्दियों में घूमने की सबसे अच्छी जगहों में से एक है कुलू मनाली का नाम भारत की सबसे लोग प्रिया परेटन अस्थलों की सूची में सबसे उपर है कुल्लू घाटियों, सुरम्यस्थलों और मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है और मनाली नदी, पहाडों और सहासी गतिवीधियों के लिए जाना जाता है पीर पंजाल और धोलाधार परवत माला के बर्व से ढखी, धलानों के बीच बड़ा मनाली देश के सबसे लोकप्रिय हील स्टेशनों में से एक है यहां के हरे भरी जंगल, फूलों के साथ बीचे घास के मैदानों को फैलाते हुए जरने और नधिया सर्दियों के मौसम में परेटकों को एक खास अनुबह देते हैं भारत के विविन हिस्सों से लोग यहां चुटिया मनाने, बर्फ बारी का आनंद लेने, परवता रोहन, ट्रेकिंग और अस्कींग करने के लिए आते हैं बतादे की मनाली में सित सोलंग घाटी सबसे अधिक देखी जानी वाली जगों में से एक है सोलंग वैली ना केबल आसपास के परिद्रिश के कुछ लुभाव ने द्रिश्य प्रस्तूत करता है बलकि इसकी ढलाने भी एक बहुत लोग प्री अस्कींग परेटन अस्थल है खास कर सर्दियों में यहां लोग अस्कींग का मजा लेने आते हैं यहां पर अक्टूबर से सर्दी सुरू हो जाती है दिसंबर से जनवरी तक बर्फबारी और इस जगह की सांदार सुन्दरता का आनद लेने के लिए आदर्स समय है जैपूर भारत का एक खुबसूरत पुराना सहर है जो एक सम्रिद्ध वास्तुकला विरासत का अदभूत नमूना है जैपूर में आपको यात्रा के दोरान कुछ ऐसी ही विरासत देखने को मिलेंगे राजस्थान की राजधानी जैपूर भारत में सर्दियों के मौसम में गूमने की एक बहुत अच्छी जगह है जैपूर शहर में मंदिर, एतिहासिक अस्थल, रंगीन, बाजार और देखने के लिए ऐसे बहुत सारी चीज़े है रेगिस्तानी राज्य में इस्थित होने की वज़ा से यहां गर्मियों में तापमान बहुत अधिक होता है और मौनसुन में थोड़ी बारिस होती है लेकिन यहां सर्दियों में बेहद आदर्स मौसम होता है नौमबर के मध्य से मार्श के आंत तक दुनिया भर के लोग आदर्स मौसम होने की वज़ा से जैपूर की यात्रा पसंद करते हैं सर्दियों का मौसम यहां के दर्शनी अस्थलों की सैर करने और खरिदारी के लिए परेटकों के लिए आदर्स समय है आप जब भी जैपूर की यात्रा करें तो यहां के स्ट्रीट फूड का आनंद जरूर लें यहां का राजस्थानी जायकेदार भोजन परेटकों के दिलों को जीत लेता है दोस्तों गोवा अपने फेमस बीच और सुन्दर समुदरी तटों के साथ उठती गिरती लहरों को देखने के लिए देश-विदेश के परेटकों के लिए खास जगा है गोवा घूमने के लिए भारत देश के सबसे लोकप्रियस्थानों में सेख है जो अपने आकर्शक समुदरी तटों के लिए दुनिया के लिए एक खास परेटनस्थल बन चुका है परेटक गोवा आना बेहत पसंद करते हैं और यहां बीच के साथ धूप, रेत और सर्फिंग की इस जगा में मस्ती करना हर उम्र के लोगों को पसंद है गोवा की यात्रा के लिए सबसे अनुकूल समय दिसंबर से मार्च महिनों के दोरान विशेज रूप से क्रिसमस और नय साल और गोवा कार्णिवाल के दोरान होता है जिसकी वज़ा से गोवा को सर्दियों में घूमने की सबसे अच्छी जगहों में से एक माना जाता है खजुराहो खजुराहो हिंदू और जैन मंदिरों का एक उतकृष्ट समू है जिसे युनेस को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में सामिल किया गया है यह परेटनस्थल भारत के सम्रिद्ध मध्य योगिन अतीद की ज़लक पाने के लिए दुनिया भर से परेटकों को अपनी तरफ आकरसित करता है मध्य परदेश में कामसुतर की रहस्यमई भूमी खजुराहो अनादी काल से दुनिया भर के परेटकों को यहां आने पर मजबूर करती है खजुराहो मध्य परदेश राज्जी के छतरपूर जिले का यह छोटा सा गाउं है जो अनुकर्णिय कामुक समूह के साथ विश्व परसिद्ध है खजुराहो में स्थित हिंदू और जैन मंदिर काफी पुराने है जिनका निर्मान चंदेल वंस के राजाओं द्वारा 950 और 1050 के बीच करवाया गया था अगर आप सर्दियों के मौसम में घूमने की किसी अच्छी जगह की तलास में है तो खजुराहो आपके लिए एक बेश्ट जगह है खजुराहो की यात्रा का सबसे अच्छा समय सर्दियों के मौसम में होता है क्योंकि यहाँ मौसम ठंडा होता है और गर्मी की दूल और बारिस से आजादी मिलती है सर्दियों के मौसम में परेटक खजुराहों की सम्रिद विरासत को एक्सप्लोर करने का अनंद ले सकते हैं अगर आप यहाँ घूमने जाना चाहते हैं तो अक्टूबर से मार्च के बीच में जा सकते हैं धर्मशाला हिमाचल प्रदेश राज्य के कांगडा जीले में स्थित भारत का एक प्रमुक प्रेटन और दरसुनिया स्थल है अगर आप सर्दियों के मौसम में घूमने की जगह के बारे में सर्च कर रहे हैं तो आपको धर्मशाला की यात्रा जरूर करना चाहिए आपको बता देगी इस छेत्र का नीचला डिवीजन धर्मशाला सहर है जबकि उपरी डिवीजन को मैक लोडगंज का जाता है धर्मशाला दलाई लामा के पवित्र निवास के रूप में दुनिया भर में प्रसिद्ध है और कांगडा सहर से सिर्फ आठ किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है धर्मशाला को भारत का एक प्रमुक धार्मिक शहर होने के साथ प्रसिद्ध तीर्थस्तल भी माना जाता है वैसे तो परेटक धर्मशाला की यातरा करना बसंत और सुरुवाती गर्मियों में पसंद करते हैं जब यहां का अधिक्तम ताफमान 25 डिगरी सेल्सियस होता है यहां की सर्दियां कभी-कभी बर्फ बारी से भीग जाती है जो इस जगह को और अधिक सुन्दर बनाती है सो अगर आप ठंड का बेहतर मजा लेना चाहते हैं तो आप यहां सितंबर से फरवरी तक जा सकते हैं दोस्तों मसूरी उत्राखंड का एक प्रसिद्ध हिल स्टेशन है और भारत में सर्दियों के मौसम में गूमने की सबसे अच्छी जगहों में से एक है गड़वाल हिमालय परवत माला की तलहटी के बीच इस्थित गाटी के अदभुत द्रिश्य प्रदान करने के लिए प्रसिद्ध है और इसे यमुनोत्री और गंगोत्री के धार्मिक केंद्रों के प्रवेस द्वार के रूप में भी जाना जाता है तो दोस्तों अगर आप हनीमून मनाने जाना चाहतें या फिर खुबसूरत पहाड़ियों के साथ प्रकरती का आनन्द लेना चाहतें तो मसूरी आपके लिए एक आदर्स जगह है सरदियों का मौसम मसूरी घूमने के लिए सबसे अच्छा माना जाता है क्योंकि इस दोरान पूरा सहर बर्फ की चादर में ढका हुआ होता है यहाँ पर रात में तापमान सुन्य डिगरी तक गिर जाता है हालांकि बर्फ बारी के कारण मदी दिसंबर से फरवरी तक सड़क अवरुद हो जाती है मसूरी में दिसंबर जनवरी और फरवरी में काफी बर्फ गिरती है तो अगर आप बर्फ में खेलने का आनंद लेना चाहते तो इन महीनों में आप मसूरी विजिट जरूर करें सिक्किम भारत का एक छोटा राज्य है और खुबसूरत परेटन अस्थल भी है जो अपने पौधों, जीवों, नदियों, पहाडों, जीलों और जर्णों के लिए देश भर में प्रसिद्ध है सिक्किम सर्दियों के मौसम में भारत में गूमने की सबसे अच्छी जगहों में से एक है आपको बता दे कि सिक्किम का एक छोटा से गाउं, जो लूक, सर्दियों के मौसम में बहुती शांदार द्रिश्य प्रस्तुत करता है और एक जीवन्त माहौल परदान करता है सिक्किम राजजी अपने आकरशक, सुन्दर साधनों, भविय पहाडों, सुन्दर जर्नों और कुछ अद्भूत परिद रिश्यों की वज़ा से देश भरके परेटकों को अपनी तरफ आगरसित करता है अगर आप एक प्रकृती प्रेमी हैं तो आपको सर्दियों के मौसम में सिक्किम की आत्रा जरूर करनी चाहिए इसके अलावा यह दुरलब परेटनस्थल, पवित्र कुपूप, जील और नाग मंदिर के लिए भी प्रसिद्ध है जो सर्दियों में बर्व से ढके होने पर स्वर्ग जैसा दिखता है तो अगर आप सिक्की में जाकर वहां ठंड का मजा लेना चाहते हैं तो अक्टूबर से लेकर मार्श तक का समय बेस्ट है नमबर नाइन, लैंस डाउन लैंस डाउन एक ऐसा परेटा नस्थल है जो उत्राखंड राज्जी में गड़वाल पहाड़ियों के बीच इस्थित है और सर्दियों में घूमने की सबसे अच्छी जगहों में से एक है समुदर तल से 5,670 फिट की उचाई परिस्थित लैंस डाउन सहरी दुनिया से बिलकुल अलग एक प्राचीन सहर है लैंस डाउन की आबादी सिर्फ 20,000 के आसपास है अगर आप सर्दियों के मौसम में घूमने की कुछ बेहतर जगहों की तलास में है तो आपको लैंस डाउन की यात्रा जरूर करना चाहिए लैंस डाउन अपने चारो और से बर्व से ढखे पहाडों और हरे भरे जंगलों से घिरा हुआ है सर्दियों के मौसम में यहां का नजारा सचमुच देखने लायक होता है और परेटकों को बेहत आकरसित करता है अगर यहां घूमने जाने की बात करें तो यहां पूरे वर्स भर सांदार मौसम होता है तो आप पूरे साल में जब भी चाहें यहां घूमने जा सकते हैं कसौली हिमाचल प्रदेश का एक प्रमुख प्रेटन अस्थल है जो सिमला के रास्ते पर इस्थित एक पहाड़ी चावनी शहर है अगर आप सर्दियों के मौसम में शान्ति पूर्ण छुट्टी मनाना चाहते हैं तो कसौली से अच्छी जगा आपके लिए और कोई नहीं हो सकती देवदार के सुन्दर जंगलों के बीच स्थित कसौली ब्रिटिसों द्वारा निर्मित भव्य विक्टोरियन इमारतों के लिए काफी प्रसिद्ध है जिसका रह सिमय इतिहास और निर्मल वातावरण परेटकों को अपनी तरफ आकरसित करता है कसौली एक हिल स्टेशन है और इस छेतर के घणे जंगलों में कई तरह की जीवों की लूप्त प्राय प्रजातियां भी पाई जाती है बहले ही कसौली हिमाचल प्रदेश के अन्य परेटक अस्थलों की तरह लोग प्रिय नहीं है लेकिन यहां का सांत वातवरण और आकरसक सांती हर किसी को यहां आने के लिए मजबूर करती है अक्टूबर में सर्दियों की सुरुवात के साथ कसौली परेटकों को बड़ी संख्या में आकरसित करती है यहां सर्दियों का मौसम मार्च तक रहता है जम्मू और कश्मीर धर्ती पर स्वर्ग के रूप में लोग प्रिया है और अपने शांदार बर्व से ढखे पहाडों, भरपूर वन्य जीवन, उत्तम मस्मारकों, महमान नवाज लोगों और अस्थानिय हस्त शिल्प के लिए भारत में मशूर है अगर आप ठंडिया सर्दियों के मौसम के दोरान यहां की यात्रा करते हैं तो यह आपके लिए एक बेहद यादगार यात्रा होगी क्योंकि यह आपको सुन्दर्ता और बर्व से ढकी परवत स्रिकलाओं से आकरशित करेगा इसके अलावा आप यहां पर कई तरह के साहसिक खेलों का मजा भी ले सकते हैं जम्मू और कस्मीर सबसे सुन्दर परवत चोटियों, बड़े पैमाने पर ग्लेशियरों, शांदार मठों, नीली जीलों, नदियों, जंगलों और उंचे देवदार के पेडों से भरा है यहां पर परेटा का स्कींग, गॉल्फ, ट्रेकिंग, रिवर राफ्टिंग, पैरागलाइडिंग, कैम्पिंग जैसे खेलों का मजा भी ले सकते हैं सर्दियों में जम्मू और कस्मीर में, यानि कि नवंबर से फरवरी तक भारी बर्फ बारी होती है लेकिन बर्फ के मोटे कंबल के साथ, जम्मू और कश्मीर की विशिष्टा को देखने का अनुभव बेहत खास होता है 12. रिशिकेश गंगा और चंद्रभागा के अभी शरण के साथ, हिमाले की तलहटी में रिशिकेश कई प्राचीन मंदिरों, लोगप्रिय कैफे, योग आस्रम और सहासिक खेलों जैसे आकर्षणों की वज़ा से परेटकों को अपनी तरफ आकर्षित करता है 12. रिशिकेश में वाटर राफ्टिंग उद्योग के बढ़ने और कैम्पिंग और कैफे स्पोर्ट की संख्या बढ़ने के कारण, रिशिकेश अलग अलग जरूरतों वाले लोगों के लिए एक आदर्स परेटन अस्थल बन चुका है 12. रिशिकेश गंगा नदी के पवित्र तट पर इस्थित है, यहां पर अध्यात्मिक्ता, योग, ध्यान और आईरवेद सिखाने वाले कई आस्रम है पिछले कुछ सालों में रिशिकेश को भारत में एडवेंचर स्पोर्ट्स के केंदर के रूप में भी विक्सित किया गया है क्योंकि यहां वाइट वाटर राफ्टिंग, बंजी जंपिंग, फ्लाइंग फॉक्स, माउंटेन बाइकिंग आदी साहसिक खेल किये जाते हैं रिशिकेश सर्दियों के मौसम में यात्रा करने के लिए एक आदर्स परेटन अस्थल है क्योंकि 20 डिग्री और 6 डिग्री सेल्सियस के बीज, तापमान के साथ रिशिकेश की प्राकृतिक सुन्दर्ता का आनद लेने और रॉक क्लाइमिंग जैसी सहसिक गती वीदियों में भाग लेने के लिए सर्दियों का मौसम सबसे अच्छा समय है यहाँ पर जनवरी सबसे ठंडा महिना होने के साथ मौसम सुहावना होता है करनाटक में पहाडों में इस्तित कुर्ग सभी प्रकरती प्रेमियों के लिए जगह है जो भी परेटक सर्दियों में घूमने की जगह तलास रहे है उनके लिए कुर्ग एक आदर्स परेटनस्थल है कुर्ग करनाटक में सबसे समरिद पहाडिय स्टेशन है जो अपने लुभावने दृश्यों और हरे भरे वातावरण के लिए जाना जाता है वन्द से ढकी पहाडियां, मसालों और कॉफी के बगान परेटकों को बेहत आकरसित करते हैं मदिकेरी इस छेतर का केंदर बिंदु है जहां से परिभाहन की सुरुवात होती है कुर्ग की यातरा के दौरान आप विराज पेट, कुशाल नगर, गोनी कोपल, पोली बेटा और शोंवर पेट जैसे खुबसूरत सहरों को कवर कर सकते हैं अगर आप हनीमून मनानी के लिए कुर्ग जाना चाते हैं तो इसके लिए सर्दियों का मौसम सबसे अच्छा होता है सर्दियों के दोरान यहां का तापमान 25 डिगरी सेल्चियस से लेकर 10 डिगरी सेल्चियस तक नीचे चला जाता है यहां पर सर्दियां दिसंबर से सुरू होकर फरवरी तक चलती है दोस्तो अगर आप सर्दियों के मौसम में किसी अच्छी जगा गूमने की योजना बना रहे हैं तो हिमाचल परदेश की राजधानी सिमला से अच्छी जगा और कोई नहीं हो सकती शिमला उत्तर भारत के सबसे लोगप्रिय हिल स्टेशन है और अपने विभिन परेटन अस्थलों के लिए काफी प्रसिद्ध है शिमला समुदुरतल से 200 मिटर की उचा ही परिस्थित देश के सबसे खुबसूरत परेटन अस्थलों में से एक है शिमला के एतिहाज एक मंदिरों के साथ साथ यहां की ओपनी वेशिक शैली की इमारतें देश के अलावा दुनिया भर के परेटोकों को अपनी तरफ आखरसित करता है। आपको बतादी कि वैसे तो शिमला में साल बर सुहावना मौसम होता है। इसलिए शिमला जाने की योजना बनाने वाले लोग किसी भी मौसम में शिमला की यात्रा कर सकते हैं। लेकिन बतादे कि सर्दियों और बसंत का मौसम शिमला की यात्रा करने के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। जो की होता है नवंबर से लेकर जनवरी के बीच। नमबर फिफ्टिन ओली ओली उत्राखंड का एक बेहत खुपसूरत परेटनस्थल है जो देश भर के परेटकों को अपनी तरफ आकरशित करता है ओली समुदर तल से अठाइस सो मीटर की उचाई परिश्थित है और सर्दियों के मौसम में घूमने की सबसे अच्छी जगहों में से एक है ओली अपने ओकधार ढलानों और शंकुधारी जंगलों के लिए काफी प्रसिद्ध है ओली की यात्रा करने वाले परेटक नंदा देवी मन परवत और कामत परवत स्रिंखलाओं के अदभुत द्रिश्यों को देख सकते हैं सर्दियों में ओली का मौसम काफी अ आनन्द लेना चाहते हैं तो दिसंबर से फरवरी की बीच यात्रा करने की योजना बनाएं दोस्तों आपको ये टूरिश्ट डेस्टनेशन कैसे लगे अपने विचार हमें नीचे कॉमेंट में जरूर बताएं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए चैनल के अन्य वीडियोस का अनन्द लें